हाय दोस्तों, a very special good evening to all of you. आप सभी दोस्तों का स्वागत है विकास सर के इस क्लास में और Examcart Live यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज है 20 जनवरी और 20 जनवरी के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। ये जो कि आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप SSC की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बैंक की तैयारी कर रहे हो, RAILWAY की कर रहे हो, स्टेट एग्जाम की कर रहे हो या फिर DEFENCE की कर रहे हो, सभी एग्जाम के लिए करंट अफेयर जो सेक्शन होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि करंट अफेयर ऐसा सेक्शन है जहाँ की अगर आपके एग्जाम में 20 क्वेश्चन का वेटेज है तो 4 से 5 क्वेश्चन आपको करंट अफेयर से देखने को जरूर मिलेगा। अगर आपकी तैयारी शुरू से रहेगी तो आप उन बच्चों से या उन कैंडिडेट से आगे रहेंगे जो अभी अभी स्टार्ट करेंगे एग्जाम टाइम पे नोटिफिकेशन आने के बाद, या फिर कह सकते हैं कि जब एडमिट कार्ड आते हैं। कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो एडमिट कार्ड आने के बाद में जगते हैं, फिर वो सोचते हैं कि अब मैं कैसे करूं ये वो, फिर उनके पास बर्डन हो जाता है, टेंशन में आकर कुछ भी नहीं कर पाते। इससे आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग रेगुलर बेसिस पे देखिए, हमारी क्लासेस होती है Examcart Live यूट्यूब चैनल पर। और जो भी दोस्त नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे। बाकी हमारी क्लासेस डेली आती है और आती रहेगी। और अगर आपका कोई भी, और सभी दोस्तों से एक चीज़ बोलना चाहूँ, अभी SSC एमटीएस का वैकेंसी आया है तो मेरे सभी प्यारे दोस्तों से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप सभी के सभी दोस्त जरूर इसको फिल करेंगे। जल्दी ही इसकी क्लास स्टार्ट कराई जाएगी, तो सभी लोग जरूर भरिएगा क्योंकि बेस्ट मौका है, बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है आपके पास, बेहतरीन मौका है। इस मौके को अगर आप फ़ायदा उठा लिए तो आपका ज़रूर जो ड्रीम है जॉब लेने का, गवर्नमेंट जॉब लेने का, वो पूरा हो सकता है, क्योंकि बहुत अच्छी वैकेंसी है। अभी बहुत सारे लोग हैं जो जीडी में लगे हुए हैं, तो जीडी का जैसे ख़त्म होगा सीएचएसएल में लग जाइएगा, उसके साथ साथ ही साथ आपका एमटीएस का भी हो जाएगा। तो जल्दी हमारी टीम जो है एग्जाम कार्ड पे सीएचएसएल और एमटीएस के लिए क्लास भी स्टार्ट किया जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों, आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बता दें कि एग्जाम कार्ड की तरफ से आप सभी लोगों के लिए एक रैपिड सीरीज नाम का बुक सीरीज लॉन्च किया गया है, जिसमें ये छः बुक का कॉम्बो होता है, जिसमें सभी सब्जेक्ट होते हैं। अर्थव्यवस्था हुआ, राजव्यवस्था हुआ, विज्ञान and technology, science and technology, इतिहास हो गया, साइंस हो गया एंड भूगोल एंड पर्यावरण, सभी छः बुक हैं। आप चाहे तो आपकी मर्जी है, जितनी भी बुक लेना चाहे, एक लेना चाहे, दो लेना चाहे, चार लेना चाहे, आपकी मर्जी, एक पूरा कॉम्बो लेना चाहे तो आप ले सकते हैं। इस बुक की मदद से आप दोस्तों महीने दो महीने बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं अपनी जीके जीएस सेक्शन वाला, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है। बुक बाय करने के लिए हमारे वेबसाइट Examcart डॉट इन पर विजिट कीजिए, यहाँ पे आपको मिल जाएगा सारा। और कोड यूज करना विकास टेन का, आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। टोटल अभी फोर्टी फाइव परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, टेन परसेंट का और मिल जाएगा, टोटल फिफ्टी फाइव परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, तो आप बाई कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और सब कुछ एक बार बता दीजिएगा, ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है कि नहीं है।
चलिए फिर ये रहा आपके सामने पहला प्रश्न, देखते हैं कितने लोग आंसर कर पाते हैं। पहला प्रश्न है, हाल ही में किस आईटी कंपनी ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आईटी का फुल फॉर्म होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, किस आईटी कंपनी ने रवि कुमार को अपना मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जिसका फुल फॉर्म होता है, अधिकारी नियुक्त किया है? ऑप्शन ए है विप्रो ने, ऑप्शन बी है कॉग्निजेंट, ऑप्शन सी है इन्फोसिस एंड ऑप्शन डी है टीसीएस। तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कॉग्निजेंट ने आईटी कंपनी जो है कॉग्निजेंट जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी आईटी सेक्टर की बहुत बड़ी कंपनी है, ये चारों के चारों जो है आईटी सेक्टर में काम करती है और बहुत बड़ी कंपनी है। तो उनमें से एक है कॉग्निजेंट और इन्होंने कॉग्निजेंट ने रवि कुमार को अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है, सीएम सीईओ के तौर पर नियुक्त किया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर, सॉरी बी इसका, बी इसका राइट आंसर था कॉग्निजेंट। जनवरी 2023 में कॉग्निजेंट आईटी प्रमुख ने इन्फोसिस के पूर्व अध्यक्ष रवि कुमार, रवि कुमार जो है इन्फोसिस, इन्फोसिस के जो पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं यानी कि सीएमडी रह चुके हैं, उसको यानी उनको रवि कुमार को कॉग्निजेंट ने अपना नया सीईओ और बोर्ड सदस्य नियुक्ति करने की घोषणा की है। ठीक है, रवि कुमार ने दोनों भूमिकाओं में ब्रायन हम्फ्रीज का स्थान लिया। इससे पहले आपसे पूछा जा सकता है कि रवि कुमार ने कॉग्निजेंट के सीईओ या फिर दूसरा क्या था, बोर्ड सदस्य, बोर्ड सीईओ या फिर बोर्ड सदस्य के रूप में किसको रिप्लेस किया है या फिर जगह किसके जगह स्थान दिया है, तो उसका जो होगा ब्रायन हम्फ्रीज, ब्रायन हम्फ्रीज का स्थान दिया है किसने, रवि कुमार ने। ठीक है, तो रवि कुमार इससे पहले बोर्ड के कह सकते हैं बोर्ड सदस्य थे और सीईओ थे किसका, कॉग्निजेंट का। बट अब कौन है, रवि कुमार सी कॉग्निजेंट का सीईओ हो। उन्होंने 20 साल तक इन्फोसिस में वर्क किया था, पिछले 20 साल से वो इन्फोसिस में वर्क कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने जनवरी 2016 से अक्टूबर 2022 तक अध्यक्ष के रूप में कार्य करने सहित विभिन्न नेतृत्वकारी भूमिका भी निभाई है। ठीक है, तो जनवरी 2016 से 2022 तक उन्होंने अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था, किसमें, इन्फोसिस में। और अभी जो है उनको कॉग्निजेंट में एज ए सीईओ नियुक्त किया गया है, सीईओ एंड बोर्ड सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है किसे, रवि कुमार को। ठीक है, सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य का विदिशा जिला, डिस्ट्रिक्ट का नाम है क्या, विदिशा। एक मिनट मैं कलर चेंज करता हूँ पेन का। हाँ, विदिशा जिला डिस्ट्रिक्ट का नाम है विदिशा जिला। अभिनव 5G उपयोग मामलों में जमीनी स्तर पर रखने वाला भारत का पहला जिला बन गया। को पूछ रहा है क्वेश्चन कि कौन सा राज्य का जो विदिशा डिस्ट्रिक्ट है वो अभिनव 5G उपयोग मामलों को जमीनी स्तर पर रखने वाला, टेस्ट करने वाला पहला भारत का पहला डिस्ट्रिक्ट बन गया है। ऑप्शन ए है हरियाणा, ऑप्शन बी है कर्नाटक।
ऑप्शन सी है गुजरात एंड ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, विदिशा जो है मध्य प्रदेश के अंदर आता है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विदिशा किसमें आएगा? मध्य प्रदेश डिस्ट्रिक्ट का है। और ये विदिशा जो है अभिनव फाइव जी उपयोग मामलों को जमीनी स्तर पर टेस्ट कह सकते हैं, टेस्ट कंडक्ट करने वाला भारत का पहला डिस्ट्रिक्ट बन गया है। कौन सा? विदिशा, फाइव जी, अभिनव फाइव जी के मामलों में। मध्य प्रदेश का एक आकांक्षी जिला विदिशा स्टार्टअप द्वारा पेश किए गए अभिनव फाइव जी उपयोग मामलों में मामलों को जमीनी स्तर पर परखने वाला भारत का पहला जिला बन गया है। और यह अतिरिक्त सचिव दूरसंचार और प्रशासन यूएसओएफ के मार्गदर्शन में विदिशा जिला प्रशासन और centre for development of telematics C dot, इसका फुल फॉर्म होता है क्या? Centre for development of telematics. कई बार एग्जाम में पूछा गया है, SSC का फेवरेट क्वेश्चन है कि सी डॉट का फुल फॉर्म बताइए। जैसे आपने कई बार देखा होगा रैम का फुल फॉर्म पूछ लेता है, रोम का पूछ लेता है, I F S C A का हो सी होता है, I F S C A का होता है international financial services centre authority. इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ पे है? गुजरात में, गुजरात में है। और I F S C A का हेडक्वार्टर गुजरात में है और गुजरात के कहाँ? गांधीनगर में। ठीक है, याद रहेगा गांधीनगर। गांधीनगर को गिफ्ट सिटी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, गांधीनगर को गिफ्ट सिटी के नाम से भी जाना जाता है। गुजरात में अभी अहमदाबाद में पतंग महोत्सव स्टार्ट किया गया था, याद है ना आप सभी को? पतंग महोत्सव कहाँ पे किया गया था? अहमदाबाद में। ठीक है, तो सी डॉट का फुल फॉर्म क्या था? Centre for development of telematics. दूरसंचार विभाग डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की एक संयुक्त पहल है। इन सभी के ने मिल करके इसको सक्सेसफुल टेस्ट को कंडक्ट किया है। बात करें मुख्यमंत्री के तो शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री हैं और राज्यपाल मंगूभाई पटेल हैं। राज्यपाल को आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, जो मैं बता रहा हूं जरूर याद करिएगा क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है। अभी अभी आपने देखा होगा एम टी जी डी का जो एग्जाम चल रहा है, डेली के शिफ्ट में किसी न किसी शिफ्ट में राज्यपाल से यानी कि गवर्नर से एग्जाम में क्वेश्चन जरूर आता है। तो आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि याद जरूर कर देना। सीएम, देखो सीएम, गवर्नर और कैपिटल, ये तीन चीज आप जरूर याद करें, स्पेशली नॉर्थ ईस्ट का। ज़्यादातर एग्जाम में नॉर्थ ईस्ट का ही आएगा। नॉर्थ ईस्ट का कैपिटल बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ ईस्ट का जितने भी स्टेट हैं कैपिटल आप जरूर याद करें क्योंकि ये कन्फ्यूजन होता है। आपको साउथ वाला नॉर्थ वाला जरूर याद रहेगा, सॉरी नॉर्थ ईस्ट, हाँ नॉर्थ ईस्ट वाला जितने भी है उसका याद रखेंगे, जैसे मेघालय, मिजोरम, सिक्किम, नागालैंड, इन सब का याद जरूर रखिएगा क्योंकि एग्जाम में आता है। और इसके जो होते हैं ना कैपिटल हुआ या गवर्नर हुआ, ये कन्फ्यूजन वाले होते हैं, तो इस वजह से एग्जाम में ज़्यादातर यही से आता है नॉर्थ ईस्ट वाला। आपने देखा भी होगा अब तक जो आया है उसमें गवर्नर ज़्यादातर जो आया है और कैपिटल भी जो आया है। आपसे कभी ये नहीं पूछेगा कि बिहार की राजधानी बताओ, लेकिन आपसे ज़रूर पूछेगा कि नागालैंड की राजधानी बताओ। ठीक है।
नागालैंड की राजधानी बताओ, कई बार एग्जाम में पूछा गया, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्ट का जितने भी है ना सभी का याद कर देना ताकि आपको दिक्कत ना आए और आप दूसरे लोगों से ज़्यादा आगे रहें एक दो मार्क्स का। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में भारत के किस शहर में बाजरा उत्सव मनाया गया? आप सभी को पता होगा 2023 जो है इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स है, इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, ठीक है। तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स है 2023, कौन सा है? 2023 इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स। इसका चेयर कहाँ पे, जैसे कि ये जो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स की जो शुरुआत हुई थी एफओए ने किया था ऑर्गेनाइजेशन, समिट जो हुआ था, उद्घाटन कह सकते हैं समिट ने, एफओए ने, एफएओ ने, food and agriculture organisation, headquarter कहाँ है इसका? एफएओ का रोम है। रोम कहाँ है? इटली में, ठीक है। और इसका जो ऑर्गेनाइजेशन का उद्घाटन किया था समिट का, इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स का, वो कहाँ पे किया गया था? इटली में किया गया था, फूड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? रोम में है। और रोम कहाँ पर है? इटली में, रोम के इटली में है। और इटली में ही इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स का जो समिट हुआ था, उद्घाटन हुआ था इसका, वो कहाँ पे हुआ था? इटली में किया गया था, ठीक है। तो यहाँ से याद रखिएगा। अब भारत में बात करें, क्वेश्चन यहाँ बनता है कि भारत में कहाँ पे हुआ था बाजरा उत्सव, तो कहाँ पे हुआ था? ऑप्शन ए है दिल्ली, हैदराबाद, गांधीनगर और मुंबई। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा गांधीनगर में। गांधीनगर में दोस्तों इंटरनेशनल नहीं, सॉरी, ये मिलेट्स फेस्टिवल स्टार्ट हुआ, इंटरनेशनल ईयर नहीं, मिलेट्स फेस्टिवल हुआ है। मिलेट्स फेस्टिवल का इंटरनेशनल जो समिट हुआ वो कहाँ पे हुआ? इटली में हुआ। बट भारत में पूछे कि मिलेट्स फेस्टिवल कहाँ मनाया गया है, तो बाजरा का उत्सव जो है कहाँ मनाया गया? गांधीनगर में मनाया गया। अभी मैंने बताया आपको गांधीनगर को किस तौर से जाना जाता है, गिफ्ट सिटी के रूप में जाना जाता है। इसका फुल फॉर्म अगर आप बात करोगे ना, इसका फुल फॉर्म होता है Gujarat, Gujarat international. Full form याद रखना दोस्तों, एग्जाम में पूछा जा सकता है, हो सकता है किसी ना किसी एग्जाम में कभी पूछ ले, तो याद रखना। अगर आपको आता रहेगा तो फायदा ही रहेगा, कभी अगर पूछा किसी एग्जाम में। Gujarat inter, international financial, financial tech city, ठीक है। गिफ्ट का फुल फॉर्म है गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंशियल टेक, और आगे सिटी लग जाएगा तो गिफ्ट का ये फुल फॉर्म होता है, ठीक है। तो याद रखिए कहाँ पे है ये? गांधीनगर में। गांधीनगर जो है गुजरात की कैपिटल है, ये भी पता होगा ना आपको। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर है। आ जाइए।
राज्य की राजधानी गांधीनगर में जनवरी 2023 में बाजरा उत्सव मनाया गया है। राज्य में बाजरा के उपयोग के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। राज्य में बाजरा का जो उपयोग है, यूज है, उसके बारे में अवेयरनेस कह सकते हैं, जागरूकता बोल सकते हैं, उनके बारे में जा, जानकारी लोगों तक पहुंचाने के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। मुख्यमंत्री हैं जो भूपेंद्र पटेल हैं, कौन से नंबर के हैं? एटीन्थ नंबर के हैं, ठीक है। अभी अभी इन्होंने दिया था ना। बताया कि शहरी क्षेत्रों में लोगों को बाजरा के उपयोग के लिए प्रोत्साहित करने के लिए राज्य आठ शहरों में मेगा सिटी मिलेट एक्सपो आयोजित करेगा। वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल, उन्होंने बताया कि जो अर्बन एरियाज है, शहरी क्षेत्र है, शहर में, शहर के जो लोग हैं उनको बाजरा के उपयोग के बारे में प्रोत्साहित करने के लिए राज्य के आठ शहरों में mega city millet millet expo का आयोजन किया जाएगा। टोटल कितने? आठ शहर। ये चीज़ भी हो सकता है एग्जाम में पूछे। किसानों को बाजरा उगाने के लिए फसल प्रणाली आधारित प्रशिक्षण दिया जाएगा ताकि वो बेहतर क्वालिटी का बाजरा का जो कह सकते हो उपज हो सके, उनको प्रॉफिट भी हो सके। किसान जो मेहनत करेंगे इतना तो उनको थोड़ा प्रॉफिट भी हो सके और बेहतर क्वालिटी का ये, उगाया जा सके ताकि लोग उसको यूज करें उसको। और गुजरात के जो राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत गुजरात के राज्यपाल हैं। चौथा प्रश्न है, हाल ही में किस आईआईटी में भारत का सबसे बड़ा छात्र संचालित उत्सव सारंग आयोजित किया गया है? किस आईआईटी में भारत का जो सबसे बड़ा छात्र संचालित यानी स्टूडेंट द्वारा कंडक्ट किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है, उत्सव का नाम क्या है दोस्तों? सारंग उस उत्सव का नाम नाम है। तो इसका आयोजन किस आयोजन जो है किस आईआईटी में किया गया है? आईआईटी मुंबई में किया गया है, आईआईटी मद्रास में किया गया है, आईआईटी गुवाहाटी में या फिर कानपुर में। तो राइट जो आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास में छात्रों द्वारा संचालित सबसे बड़ा उत्सव जिसका नाम क्या है, सारंग है, उसको आयोजित किया गया है। कहाँ पे? आईआईटी मद्रास में। भारत के सबसे बड़े छात्रों द्वारा संचालित सारंग का 28वां संस्करण जनवरी 2023 के आईआईटी मद्रास में शुरू हुआ है। और सारंग 2023 में देश भर के 500 कॉलेज की भागीदारी के साथ 100 से अधिक कार्यक्रम होंगे। 500 कॉलेज जो हैं इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं और 100 से अधिक इसमें जो है कार्यक्रम होगा, इवेंट होगा। सारंग 2023 पूरी तरह से फिजिकल मोड में आयोजित किया, छात्रों द्वारा संचालित सबसे बड़े उत्सवों में से एक है। फिजिकल मतलब आप वहां जा सकते हैं, वहां पे स्टूडेंट जाएंगे, कॉलेज के जो मेंबर हैं वो जाएंगे। फिजिकल का मतलब ये हुआ, ठीक है। जब लॉकडाउन लगा था उस टाइम किसमें था? वर्चुअल मोड में था। आपने कई बार सुना होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअली इस चीज़ का आयोजन किया है, इस चीज़ को समिट में भाग लिया है। तो वो मतलब होता है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू होता है वर्चुअली का मतलब। फिजिकल मतलब आप जा सकते हैं, जो भी वहाँ पर उसमें पार्टिसिपेट करेंगे वो जाएंगे वहाँ पर। यह उत्सव पंद्रह जनवरी 2023 तक आयोजित किया गया था, ठीक है।
पांचवा प्रश्न कहता है, हाल ही में किस देश ने पंजाबी को अपने स्कूली छात्रों के लिए नवीनतम भाषा के रूप में अपनाने की घोषणा की? कौन सा देश ने पंजाबी जो अपने भाषा है, अपने देश की जो भाषा है पंजाबी, पंजाब के लोग ज़्यादातर बोलते हैं, तो पंजाबी भाषा को अपने स्कूली छात्रों के लिए नवीनतम भाषा के लिए रूप रूप में अपनाने की घोषणा की। लेटेस्ट लैंग्वेज, ऑप्शन ए है जापान, ऑप्शन बी है मालदीव, ऑप्शन सी है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन डी है ब्रिटेन। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया ने अपने देश के स्कूल, जितने भी स्कूल हैं उसमें छात्रों के जो नवीनतम भाषा के रूप में किसे अपनाया है? पंजाबी को अपनाया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने जनवरी 2023 में, ये 23 है, पंजाबी भाषा को अपने स्कूली छात्रों के लिए नवीनतम भाषा के रूप में अपनाने की घोषणा की है। 2021 में जनगणना के बाद यह घोषणा की गई थी कि यह ऑस्ट्रेलिया में सबसे तेजी से बढ़ने वाली भाषा है, जहां दो लाख उनतालीस हजार से अधिक लोग इस भाषा का घर पर उपयोग करते हैं। मतलब ये बता रहा है कि लगभग दो लाख उनतालीस हजार यानी दो लाख चालीस हजार ऐसे लोग हैं जो सिर्फ पंजाब के लोग हैं, जो कहाँ रहते हैं? ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, तभी तो वो करते हैं। या फिर हो सकता है दूसरे स्टेट से भी होंगे, बट उनको जो पंजाबी लैंग्वेज है वो आती होगी, मोस्ट प्रोबेबली यही है, आती होगी। 2016 के मुकाबले 2021 में 80% की बढ़ोतरी ही, 80% की बढ़ोतरी इंक्रीमेंट बहुत बड़ी बात है। कहीं वो भी दूसरे कंट्री में, अगर अपने कंट्री के कोई भाषा है जो 2016 से 2000 यानी पिछले पाँच वर्षों में उसका जो इंक्रीमेंट है, ग्रोथ है, बढ़ बढ़ा है कितना, 80% बढ़ गया है, बहुत बड़ी बात होती है अपने आप में। तो इसी वजह से वहाँ के जो सरकार है वो अपने स्कूल में नवीनतम भाषा के रूप में पंजाबी को सजेक्ट किया है। तमिल, हिंदी और कोरियाई भाषाओं को पहले ही 2021 में पाठ्यक्रम में जोड़ दिया गया था। तमिल को, हिंदी को और कोरियाई भाषाओं को पहले ही 2021 में पाठ्यक्रम में जोड़ दिया था ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट ने। और ऑस्ट्रेलिया के जो पीएम हैं कौन है? एंथोनी अल्बानीज ऑस्ट्रेलिया के पीएम हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक ट्रेड एग्रीमेंट भी हुआ है और इकोनॉमिक कॉम्प्रिहेंशन पार्टनरशिप भी एग्रीमेंट हुआ है भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। छठा प्रश्न है, हाल ही में भारत की 11 वर्षीय लड़की जिसका नाम है फलक मुमताज ने 23वीं राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप में पद, स्वर्ण पदक जीती है, वह किस राज्य से है? तो ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन सी है हिमाचल प्रदेश और ऑप्शन डी है लद्दाख। ऑप्शन इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फलक मुमताज ने तेईसवीं राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। जम्मू कश्मीर राइट आंसर है। जम्मू कश्मीर की 11 वर्षीय लड़की फलक मुमताज ने जनवरी 2023 में तेईसवीं राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीती है। स्क्वैश फेडरेशन ऑफ इंडिया ने S Q A Y squash federation of India ने इंडोर स्टेडियम भगवती नगर जम्मू में चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था। भगवती नगर कहाँ पे है? जम्मू नगर, जम्मू में है और वहाँ पे इस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था। जम्मू और कश्मीर ने समग्र तदक, पदक तालिका में पहला स्थान हासिल किया है। जम्मू कश्मीर इस टूर्नामेंट के, इस इवेंट के और टॉप पे रहा है, जबकि आंध्र प्रदेश दूसरा स्थान हासिल किया और ओडिशा तीसरे स्थान पर रहा। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल जो है मनोज सिन्हा है। सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। आप सभी दोस्तों को अच्छा लगा अगर सीखने को मिला तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों से शेयर करना, और अगर चैनल पर कोई नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया कर देना। जल्दी ही हमारी लाइव क्लास स्टार्ट हो जाएगी। अभी किसी वजह से जो है रिकॉर्डेड क्लास आती है, आप सभी को पता है वजह क्या है, जो कनेक्टेड हैं, जो जानते हैं उनको सभी को पता है कि अभी क्या वजह है जिस वजह से रिकॉर्डेड आ रहा है। बट जल्दी ही इसलिए लाइव क्लासेस में हम स्विच कर देंगे। थोड़ा सा अभी मैं आ जाऊँ, फ्री हो जाऊँ काम से, उसके बाद से, ठीक है। तो सभी लोग आ जाइएगा, जाइए क्लास में आ जाइए कि जब प्रीमियम हो या फिर जब आपको टाइम मिले आप देखा जरूर करें और वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर भी करें। सातवां प्रश्न है, भारत के लोकसभा के स्पीकर नाम क्या है? ओम बिरला। ओम बिरला भारत के लोकसभा स्पीकर है। बिरला ने 16 से 21 जनवरी 2023 तक केन्या और किस देश यानी डैश देश में जाने वाले एक प्रतिनिधित्व का मन का नेतृत्व करेंगे। 16 से 21 जनवरी के बीच में केन्या और किस देश में जा रहे हैं, एक प्रतिनिधि मंडल जा रहे हैं इंडिया की तरफ से, उसका नेतृत्व कौन कर रहे हैं? ओम बिरला कर रहे हैं। तो दूसरा देश एक है केन्या और दूसरा देश कौन सा है ये पूछ रहा है। आर्मेनिया है, तंजानिया है, जिम्बाब्वे है या फिर उज्बेकिस्तान है। तो राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तंजानिया। ओम बिरला जो है 16 से 21 जनवरी तक दोस्तों केन्या और तंजानिया में जा रहे हैं, एक प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व करेंगे। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लोकसभा के स्पीकर को ओम बिरला ने 16 से 21 जनवरी 2023 तक केन्या और तंजानिया जाने वाले एक प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व करेंगे। चिराग पासवान, मनोज किशोर भाई कोटक और सुश्री एस फागनोन कोन्याक और लोकसभा के महासचिव उत्पल कुमार सिंह प्रतिनिधि मंडल के सदस्य हैं। तंजानिया के अपनी फिल्म यात्रा के दौरान प्रतिनिधि मंडल तंजानिया के उपराष्ट्रपति फिलिप मैपेन से मुलाकात करेंगे। केन्या के जो प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति है कौन है? विलियम रूटो है। और तंजानिया के जो है प्रेसिडेंट है कौन है? सामिया सुहुल हसन यहाँ के तंजानिया के प्रेसिडेंट हैं। और उपराष्ट्रपति कौन है? फिलिप मैम्पेन इस यहाँ के उपराष्ट्रपति हैं तंजानिया के। आठवां प्रश्न है, हाल ही में यूरोपीय संघ ने अपना डैशवां मैनलैंड ऑर्बिटल लॉन्च कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया। हाल ही में यूरोपीय संघ ने अपना कौन सा पूछ रहे हैं, मतलब कौन से नंबर का है, पहला है, दूसरा है, तीसरा है, पांचवा है, कौन से नंबर का जो मैनलैंड ऑर्बिटल लॉन्च करने लॉन्च कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया है? थर्ड नंबर का है, सेकंड नंबर का है।
फर्स्ट नंबर का है या फिर फोर्थ नंबर का है? तो यूरोपीय संघ ईयू ने अपना पहला जो कह सकते हैं ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, अपना पहला मैनलैंड ऑर्बिटल लॉन्च कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यूरोपीय अधिकारी और स्वीडिश राजा कार्ल सिक्सटीन गुस्ताफ ने जनवरी 2023 में स्वीडन में यूरोपीय संघ के पहले मैनलैंड ऑर्बिटल लॉन्च कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया है। किरुना शहर के पास एक्सचेंज स्पेस सेंटर में बनी नई फैसिलिटी फ्रेंच गुयाना में यूरोपीय संघ की वर्तमान लॉन्चिंग क्षमताओं को बढ़ाएगी। अभी जो उसका लॉन्चिंग क्षमता है यूरोपीय संघ का, तो उसके जो लॉन्चिंग क्षमता है उसको ये बढ़ाएगी। ऑब्वियसली अगर कोई नई चीज़ लॉन्च किया जा रहा है तो उससे थोड़ा सा लोड जो हो, वर्क लोड जो होगा उसको कम करके थोड़ा सा स्विच किया जाएगा। इस पर कुछ चीज़ें जो होगा वहाँ से किया जाएगा, कुछ जो चीज़ें होगा लॉन्च वगैरह होगा वो सारा इससे किया जाएगा। तो डेफिनेटली सी बात है, नॉर्मल सी बात है, सभी सभी अंडरस्टूड है अपने आप में कि उस जो लॉन्च पैड है उससे थोड़ा सा वर्कलोड कम हो गया, इस पर काम होगा तो उस पर लॉन्च लॉन्च पैड जो होगा, वर्कलोड जो होगा वो कम हो जाएगा। 2040 तक उपग्रहों की कुल संख्या एक लाख पहुंच सकती है, जो वर्तमान में 5000। अभी जो है देखो 5000 उपग्रह है वहां पे, और ये टारगेट है 2040 तक एक लाख उपग्रह तक पहुंच सकती है, ये बताया जा रहा है। तो यूरोपियन ने अपना पहला लॉन्च पैड लॉन्च किया है। आ, कौन सा था? मैनलैंड ऑर्बिटल लॉन्च पैड का इस्तेमाल किया है। नौवां प्रश्न है, हाल ही में किसे इस्पात क्षेत्र में कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व गतिविधियों में उत्कृष्टता के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? गोल्डन पीकॉक अवार्ड किसके दिया गया है, किस कंपनी को दिया गया है, किस चीज के लिए? इस्पात के क्षेत्र में कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व गतिविधियों में उत्कृष्टता के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड किसे दिया गया? टाटा स्टील को दिया गया है, जिंदल स्टील को दिया गया है, जेएसडब्ल्यू स्टील को दिया गया है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट जो आंसर है ऑप्शन नंबर इसका बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिंदल स्टील को दोस्तों इस्पात क्षेत्र में कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व गतिविधियों में उत्कृष्टता के लिए यानी कि बेहतर परफॉर्मेंस के लिए, अच्छे वर्क के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड दिया गया है। इसके जो सीईओ हैं कौन है? सज्जन जिंदल। सज्जन जिंदल इसके सीईओ हैं, किसके? जिंदल स्टील, ठीक है। प्रमुख इस्पात निर्माता नाम क्या है? जिंदल स्टील एंड पावर को जनवरी 2023 में इस्पात क्षेत्र में कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व उत्तरदायित्व गतिविधियों में उत्कृष्टता के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है। इस्पात निर्माता का चयन भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश एम के वेंकटचलैया की अध्यक्षता वाले पुरस्कार जूरी ने के द्वारा किया गया था। चयन का जो इस्पात निर्माता का चयन यानी कम किसको दिया जाएगा गोल्डन पीकॉक अवार्ड, इस अवार्ड देने के लिए जो कंपनी का सिलेक्शन किया गया है, चयन किया गया है, उसका चयन किसने किया है? भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं एम एम एन वेंकटचलैया की अध्यक्षता वाली जूरी टीम ने किया है।
कंपनी अब तक सत्रह संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्यों में से सोलह के साथ संरेखित है। कंपनी ने अब U N S D G United Nation Sustainable Development Goal, इसका फुल फॉर्म होता है एस डी जी का, एस डी जी फुल फॉर्म होता है sustainable sustainable development development goal इसका फुल फॉर्म होता है। तो कंपनी जो है सत्रह यूनाइटेड नेशन की जो सत्रह सतत विकास लक्ष्य है उनमें से सोलह के साथ संरक्षित है, यानी कि वो सोलह के साथ वो जो है वर्क काम कर रहे हैं, मतलब उसको पूरा किए हैं, तो इसी वजह से इनको जो है ये अवार्ड दिया गया है। दसवां प्रश्न है, दसवां प्रश्न क्या कहता है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने भूपेंद्र पटेल यादव ने राजस्थान के किस जिले में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन E P F O E P F O इसका फुल फॉर्म होता है employee employee provident fund organisation, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है, यहाँ लिखा हुआ ई पी एफ ओ के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है। तो भूपेंद्र यादव ने राजस्थान के किस जिले में ई पी एफ ओ का क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है? कहाँ पे किया है? अलवर में किया है, जयपुर में किया है, जोधपुर में किया है या फिर उदयपुर में किया है? ये सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट हैं, इन डिस्ट्रिक्ट में से किस डिस्ट्रिक्ट में ई पी एफ ओ के क्षेत्रीय कार्यालय का कार्यालय का उद्घाटन किया है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा अलवर। अलवर में भूपेंद्र यादव ने कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ई पी एफ ओ के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है। भूपेंद्र यादव जो है दोस्तों श्रम एंड लेबर मंत्रालय है, श्रम मंत्रालय इन्हीं के पास है, और ये जो ई पी एफ ओ आता है वो श्रम मंत्रालय के तहत ही अंतर्गत ही आता है। ई पी एफ ओ किसमें आता है? श्रम मंत्रालय के। ई एस आई सी जो आता है ये भी श्रम मंत्रालय के मंत्रालय के अंतर्गत ही आता है। केंद्रीय श्रम और रोजगार, वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्री नाम क्या? भूपेंद्र यादव ने तेरह जनवरी को दो हज़ार तेईस को राजस्थान के अलवर जिले में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ई पी एफ ओ के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन। फुल फॉर्म इसका इंग्लिश में है एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, इसका फुल फॉर्म होता है। इस क्षेत्रीय कार्यालय के खुलने से अलवर के साथ साथ पड़ोसी जिले जैसे भरतपुर, धौलपुर के लगभग दो लाख कर्मचारी, बारह हजार प्रतिष्ठित और पचासी सौ पेंशन भोगियों लाभान्वित होंगे। यानी कि इतने लोगों को इस यहाँ पे अलवर में इसका जो क्षेत्रीय कार्यालय खुला है उससे इतने लोगों को फायदा होगा। ई पी एफ ओ के जो अध्यक्ष हैं नीलम शमी राव हैं और राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्रा। अगर राजस्थान में वो शुरू हुआ है तो ऑब्वियसली बात है हमें पढ़ना पड़ेगा कि राजस्थान के जो राज्यपाल हैं, भले ही हमने पिछले भी क्लास में दिया है, कई बार दिया दिया मतलब दिया हुआ है, लेकिन मैं आप मेरी कोशिश रहती मैं इतनी बार दे दूँ कि आपको इसको अलग से याद करने की या रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि एक एक चीज़ को देखो, एक चीज़ अगर आप एक साथ एक ही चीज़ को पढ़ोगे ना तो आप कंफ्यूज हो जाओगे किसका कौन है, लेकिन ऐसे एक एक पॉइंट में पढ़ोगे ना तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। जैसे अभी हमने राजस्थान का पढ़ लिया, इससे पहले हमने किसी और स्टेट का पढ़ा होगा, इससे पहले फिर आगे किसी और स्टेट का पढ़ेंगे, तो जब एक एक का पढ़ते हैं तो उससे क्या होता है, हमें बाय फॉरगेट हमारे दिमाग में माइंड क्लियर रहता है कि हमने वहाँ पर पढ़ा था ये चीज़ें, तो इससे याद रहता है। इससे मेरी कोशिश रहती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा दे पाऊँ, ज़्यादा चीज़ें होती है स्टैटिक वो मैं दे पाऊँ और आपको ज़्यादा दिनों तक वो चीज़ याद रहे, कंफ्यूज ना हो। एग्जाम में अगर आपको दिखता है तो आपको देखते ही आंसर आ जाना चाहिए, माइंड में क्लिक कर जाए कि ऑप्शन तो यही है, चाहे दुनिया इधर उधर हो जाए आपका ऑप्शन नहीं बदलना चाहिए। आज ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ग्यारह नंबर का। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने किस देश से इबोला बीमारी के प्रकोप के अंत की घोषणा की है? डब्ल्यू एच ओ ने किस देश से इबोला बीमारी के प्रकोप के अंत की घोषणा की है? ऑप्शन ए है श्रीलंका ने, ऑप्शन बी है युगांडा ने, ऑप्शन बी है केन्या, ऑप्शन सी है डी है तंजानिया। तो इसका राइट आंसर होगा option number B Uganda. W H O ने युगांडा से दोस्तों इबोला बीमारी के जो प्रकोप है उसके अंत की घोषणा की है, मतलब युगांडा में इबोला बीमारी का जो इबोला बीमारी अब खत्म हो गया है, इसका ये मतलब हुआ, ठीक है। तो डब्ल्यू एच ओ द्वारा जारी एक बयान में युगांडा ने जनवरी 2023 में इबोला वायरस के कारण होने वाली इबोला बीमारी के प्रकोप के अंत की घोषणा की है, ठीक है। तो इबोला रक्त स्रावी बुखार मनुष्यों में एक दुर्लभ, गंभीर और घातक बीमारी है। इसमें एक रक्त स्रावी टाइप का बुखार होता है जो बहुत डेंजर होता है, गंभीर भी होता है और घातक भी होता है, डेंजर भी होता है, सभी तरह का, मतलब बहुत ही डेंजर है। लेकिन अब जो है डब्ल्यू एच ओ ने घोषणा कर दिया कि युगांडा में से इबोला नामक जो बीमारी है वो उसका जो प्रकोप है वो उसका अंत हो गया है। इबोला वायरस पहली बार उन्नीस सौ छिहत्तर में कांगो में इबोला नदी के पास खोजा गया था। यह वायरस जंगली जानवरों से इंसान में फैलता है। यह वायरस जो है जंगली जानवरों से वायरस इंसान में फैलता है। युगांडा के राष्ट्रपति कौन है? योवेरी मुसेवेनी युगांडा के राष्ट्रपति हैं। और मुद्रा क्या है युगांडा की? युगांडाई शिलिंग यहाँ की मुद्रा है। कहाँ की? युगांडा की, ठीक है, याद रहेगा ये। चलो आप राष्ट्रपति नहीं भी याद रखोगे चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन करेंसी याद करना दोस्तों आपको बहुत जरूरी। करेंसी और कैपिटल ये दो जरूरी होता है। देखो इसका भी फॉर्मूला है तीन ट्रिपल सी, एक है करेंसी, एक है कैपिटल और एक है सॉरी कंट्री करेंसी कैपिटल, ये तीन इसका ट्रिपल सी का फॉर्मूला है। तो ये आपको याद होना बहुत जरूरी है। स्पेशली जो अपने नियरेस्ट कंट्री है, जो पड़ोसी राज्य कंट्री है, उसका याद होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में बार बार यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। हाल ही में किस कंपनी ने वर्टिकल टेक ऑफ लैंडिंग में सक्षम भारत का पहला फाइव जी सक्षम ड्रोन विकसित किया है? किस कंपनी ने वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग में सक्षम भारत का पहला फाइव जी सक्षम ड्रोन विकसित किया है? Skyroot Aerospace, Agnikul Cosmos, IG drones और इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आईजी ड्रोन्स। आईजी ड्रोन्स ने अभी अभी लॉन्च किया है किसको? वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग में सक्षम भारत का पहला फाइव जी ड्रोन को विकसित किया है।
Tech startup firm IG drone ने 11 जनवरी 2023 को वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग में सक्षम भारत का पहला 5G सक्षम ड्रोन विकसित किया है। इस ड्रोन को स्काई हॉक नाम दिया गया है। इस ड्रोन को क्या नाम दिया गया है? स्काई हॉक। स्काई हॉक नाम दिया गया है और इसे रक्षा और चिकित्सा के अलावा अन्य क्षेत्रों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। यह 10 किलो के पैलेट के साथ यानी 10 किलो चीज़ें जो है वो ले जा सकता है। 5 घंटे तक उड़ान भर सकता है, यानी 10 केजी का जो वजन के साथ में ये करीब 5 घंटे तक उड़ान भर सकता है, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और थर्मल इमेजिंग जैसी क्षमताओं से भी लैस है। इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी है, यानी कि एआई जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं एआई, ये भी इनबिल्ट है और थर्मल इमेज, इमेजिंग जैसी क्षमताओं से भी लैस है। आईजी ड्रोन का जो मुख्यालय है नोएडा इसका मुख्यालय है। 13 नंबर का प्रश्न है, हाल ही में कैप्टन सुरभि जखमोला किस संगठन में शामिल होने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई है? हाल ही में कैप्टन सुरभि जखमोला जो है किस संगठन में शामिल होने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई है? ऑप्शन ए है बीआरओ, यानी कि इसका फुल फॉर्म होता है border road, border road organisation. Indo Tibet इसका होता है border police, Indo Tibet border police. और ऑप्शन सी है इंडियन आर्मी, ऑप्शन डी है एयरफोर्स। तो राइट जो आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सुरभि जखमोला जो है दोस्तों बीआरओ में शामिल होने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय सेना की 117वीं इंजीनियर रेजिमेंट की अधिकारी कैप्टन सुरभि जखमोला जनवरी 2023 में किसी विदेशी परियोजना पर तैनात होने वाली सीमा सड़क संगठन बीआरओ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला अधिकारी बन गई है। उन्हें भूटान में प्रोजेक्ट दंतक के तहत बीआरओ द्वारा तैनात किया गया है। तो ये भूटान जो है ना इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है किस देश में, तो भूटान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भूटान में जो प्रोजेक्ट दंतक है, प्रोजेक्ट का नाम क्या है? दंतक, ये भी इंपॉर्टेंट है। कौन सा प्रोजेक्ट है? प्रोजेक्ट दंतक के तहत बीआरओ द्वारा तैनात किया गया था। सीमा संपर्क को बेहतर बनाने के लिए 2015 में बीआरओ को पूरी तरह से रक्षा मंत्रालय को सौंप दिया गया था। सीमा संपर्क यानी कि बॉर्डर को बेहतर बनाने के लिए 2015 में बीआरओ को पूरी तरह से रक्षा मंत्रालय के अधीन समर्पित कर दिया गया था या उसमें मिला दिया गया था, दे दिया गया था। बीआरओ के जो अध्यक्ष हैं कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी बीआरओ के अध्यक्ष हैं और मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अलीबाबा समूह की कंपनी एंट फाइनेंशियल ने किस कंपनी में 125 डॉलर मिलियन की हिस्सेदारी बेची है? अलीबाबा समूह जो कि बहुत बड़ी कंपनी है, कहाँ की? चाइना की है।
बहुत बड़ी कंपनी है अलीबाबा समूह चाइना की, और इस कंपनी की एक सब कंपनी कह सकते हैं कि कौन है, एंट फाइनेंशियल ने किस कंपनी में 125 मिलियन डॉलर की हिस्सेदारी को बेची है। ऑप्शन ए है फ्लिपकार्ट में, ऑप्शन बी है पेटीएम, ऑप्शन सी है फ्री चार्ज और ऑप्शन डी है फोन पे। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी होगा इसका पेटीएम। पेटीएम में बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है किसका, अलीबाबा ग्रुप का। और पेटीएम के तीन दो तीन पेरेंट कंपनी सह कंपनी है कह सकते हैं। पेटीएम पेरेंट कंपनी किसका, 197 कम्युनिकेशन का, पेटीएम पेमेंट्स बैंक का, और पेटीएम तो खुद ही है। तो ये इसके ये कंपनी है जिसके पेरेंट कंपनी कौन है, पेटीएम। और पेटीएम में अलीबाबा का बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और पेटीएम के जो सीईओ है विजय शेखर शर्मा है। सीईओ कौन है, विजय शेखर शर्मा। विजय शेखर शर्मा पेटीएम के सीईओ हैं। और जो इसका हेडक्वार्टर है कहाँ पे है दोस्तों, नोएडा में। एक बार सभी दोस्त बताएंगे एनडी या वाईडी कमेंट करके बता दीजिए। अभी मैं लाइव तो हूँ नहीं तो ज़्यादा इंटरेक्शन आपसे हो नहीं पाती है, लेकिन फिर भी आप मुझे बताएंगे एनडी और वाईडी। और सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो जैसा भी लगा हो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा वीडियो। और आपसे मैं पूछ रहा हूँ एमपी का गवर्नर मुझे आप बताएंगे, एमपी का गवर्नर कमेंट करके बताएंगे सभी के सभी दोस्त, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को सेशन पसंद आया होगा। आज के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे उसको हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद डिस्कस करते रहते हैं अलीबाबा समूह की कंपनी एंट फाइनेंशियल ने 12 जनवरी 2023 को भारतीय डिजिटल भुगतान और वित्तीय सेवा कंपनी पेटीएम के 2 करोड़ शेयर पाँच पॉइंट पाँच सौ छत्तीस पॉइंट नाइन फाइव रुपये पर शेयर के हिसाब से 2 करोड़ शेयर को बेचा है पे, किसने, अलीबाबा समूह ने। ब्लॉक डील एक ऐसे सौदे को कहते हैं जिसमें एक्सचेंज में ब्लॉक डील के थ्रू हुआ है ये। तो ब्लॉक डील के बारे में आपको जानना चाहिए। तो ब्लॉक डील किसे कहते हैं, ऐसे सौदे को कहते हैं, ऐसे डील को कहते हैं जिसमें एक्सचेंज में सूचीबद्ध 5 लाख शेयर या किसी विशेष कंपनी के शेयर 5 लाख करोड़ से अधिक रुपए के मूल्य पर कारोबार करते हैं, ठीक है। तो ब्लॉक डील केवल एक विशेष ट्रेडिंग विंडो के दौरान ही आयोजित की जा सकती है। हाँ, ये हमेशा नहीं होती है, लेकिन एक स्पेशल ट्रेडिंग विंडो ओपन होता है, टाइम ड्यूरेशन ओपन होता है, उस टाइम इसका आयोजित किया जाता है, कंडक्ट किया जाता है। पेटीएम के सीईओ विजय शेखर शर्मा और मुख्यालय इसका नोएडा उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर थे उसको हम डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों। थोड़ा सा डिले रहता है वीडियो आज का, उसके मैं आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ, बट अभी मेरे घर पे काम है, काम में आया हुआ हूँ घर पे, इस वजह से नहीं हो पा रहा, बट मैं कोशिश करता हूँ आपको डेली वीडियो दे पाने को। तो मेरे से जितना हो पाता है मैं कोशिश करूँगा आपको डेली दूँ, आपका मिस नहीं होने दूँ, ठीक है। और ये हमारे दिसंबर जनवरी एडिशन का करंट अफेयर का मैगजीन है जिसमें हम डे वाइज इसमें दिया रहता है और टॉपिक वाइज भी दिया रहता है। हम डे वाइज तो पढ़ते ही हैं, जैसे 1 से लेकर 31 तक दिया रहेगा, साथ में उसको टॉपिक वाइज भी दिया रहेगा और बाद में फिर एमसीक्यू का प्रैक्टिस सेट भी दिया रहता है, तो आप उसके थ्रू प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो आप चाहे तो बाई बुक कर सकते हैं, इस बुक जो हमारी मैगजीन है उसको बुक कर, को, उस बुक को बाई कर सकते हैं दोस्तों।
उससे आपको फ़ायदा मिलेगा कि आपको रिवीजन आसानी से हो जाएगा, ठीक है। करंट अफेयर के क्विक रिवीजन वगैरह चाहिए तो आप ये बुक बाई कर सकते हैं, प्राइस बहुत कम है। बुक बाई करने के हमारे वेबसाइट Examcart.in पर में जा सकते हैं आप, और लिंक वगैरह सब कुछ डिस्क्रिप्शन में दिया गया, ठीक है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही रखते हैं, मिलेंगे कल के वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।